हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? आई थिंक आप बहुत ही अच्छे से अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे और क्योंकि आपके जीवन का इस टाइम मेन लक्ष्य पढ़ाई होना चाहिए, क्योंकि हमें पढ़ना है और आ, आगे बढ़ना है। सो बच्चों, मैंने यहाँ पे जो चैप्टर स्टार्ट किया है वो आपका चैप्टर नंबर वन है ट्वेल्थ केमिस्ट्री का सॉलिड स्टेट, और इसके पांच पार्ट बच्चों मैंने कंप्लीट कर दिए। सो आप जाइए उस पांचों पार्ट को बहुत ही अच्छे से वॉच आउट कीजिए, आपको पूरा समझ में आएगा, क्योंकि मैंने बहुत ही डिजिटल वे और बहुत ही स्मार्ट वे में इसको लिखा के करा के दिए। आप इसके नोट्स भी यहाँ से लिख सकते हैं, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे यहाँ से, ठीक है। चलो आज मैं आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए पार्ट नंबर सिक्स स्टार्ट करता हूं, that is your solid state part number six. और मैं हूं सचिन शुक्ला और आप देख रहे हो A to Z practical. So चलो हम स्टार्ट करते हैं हमारा पार्ट नंबर सिक्स। आप देख ही पा रहे हो ये सारी चीजें मैंने बहुत ही अच्छे से यहाँ पे एक्सप्लेन करके दी हैं बच्चों, ठीक है। चलो अब हम, हम आज हम बच्चों पढ़ने वाले हैं दैट इज क्रिस्टल्स डिफेक्ट्स और इम्परफेक्शंस, ठीक है। क्या पढ़ने वाले हैं आज? क्रिस्टल डिफेक्ट्स और इम्परफेक्शन। अब देखो, जो हमें नेचुरली अकरिंग क्रिस्टल्स मिलते हैं लाइक NaCl, किसी भी चीज का अगर क्रिस्टल हो गया, ठीक है, तो उसमें क्या होता है पता है? उसमें इम्परफेक्शन होता है। मतलब हो सकता है कि उसके एटम्स आयन जो हैं वो अपने वेकेंट्स, अपनी जगहों को छोड़ के कहीं और जुड़े हुए, ठीक है। जैसे मुझे एक परफेक्ट क्रिस्टल्स बनाने के लिए क्या करना होता है, ध्यान से सुनो, एक परफेक्ट क्रिस्टल्स हमें चाहिए तो हमें क्या करना होता है उसके लिए बच्चों, ध्यान से सुनना, एक क्रिस्टल्स के नीचे, एक एटम्स के नीचे दूसरा एटम्स अरेंज करना होता है। एक एटम्स के नीचे दूसरा एटम्स क्या करना होता है, अरेंज करना होता है। लेकिन अगर वो एटम्स ना आए वहां पे और वहां पे वैकेंसी क्रिएट हो जाए, होल क्रिएट हो जाए और वो कहीं और चले जाए, देखो एक एटम्स यहां से निकल के यहां पे चले गए, एक एटम यहां पे है ही नहीं, पता नहीं कहां गया, क्या पता, ठीक है, हो सकता है किसी और जगह पे जाके अपने पोजीशन को क्या किया हो, ऑक्यूपाई कर लिया हो, ठीक है, ठीक है। तो ऐसी चीजों को हम लोग क्या बोलते हैं कि यहाँ पे क्रिस्टल में defect हो गया है। क्या हो गया बच्चों? क्रिस्टल्स में defect हो गया। और ऐसा डिफेक्ट्स हमें नेचुरली अकरिंग जो क्रिस्टल्स है उनके अंदर देखने के लिए मिलता है। तो this defects is called as what? Crystal defects. क्या बोलते हैं इसी को? Crystal defect. ये इम्प्रॉपर होता है, डिसऑर्डरनेस में अरेंज्ड होता है, ठीक है। लेकिन ये होता कैसे, ये होता है कैसे? तो देखो आप लोगों ने कुछ प्रैक्टिकल्स किए होंगे इलेवेंथ में, लाइक क्रिस्टलाइजेशन ऑफ CuSO4 या बेंजोइक एसिड का। तो उसमें क्या करते हैं हम लोग, क्रिस्टल्स को डिसॉल्व करते हैं और एक प्योर क्रिस्टल हीट करने के बाद ऑब्टेन करते हैं, जहां पे क्या होता है, एक क्रिस्टलिन मॉलिक्यूल, क्रिस्टल में एक आयन दूसरे आयन से क्या होता है, जुड़ता है और एक पूरा का पूरा हमें क्रिस्टल बना के देता है, प्योर क्रिस्टल्स बना के देता है। तो जब वही क्रिस्टल्स यहाँ पे बनते रहता है ना, तो वो एट अ फास्टर रेट पे बनेगा ना, तो क्या होगा कि बहुत सारे जो एटम्स होंगे वो आपस में नहीं जुड़ पाएंगे, ठीक है, या फिर वो कहीं और चले जाएंगे अगर वो फास्टर रेट पे होगा। तो हम इसको मिनिमाइज कैसे कर, कर सकते हैं? तो हमें जो क्रिस्टलाइजेशन करना होता है ना, वो बहुत ही स्लोअर रेट पे करना होता है। ये नहीं कि आप फटाफट ठंडा कर रहे हो और फटाफट से क्रिस्टल जम जा रहा है, नहीं, उसमें defect आ जाएगा। क्या आ जाएगा? defect. अगर हम उसको मिनिमाइज करना है हमें defect, तो हमें जो चीजें हैं, हमें जो क्रिस्टलाइजेशन तैयार करना है वो बच्चों स्लोअर रेट से करना पड़ेगा, ठीक है, बहुत ही धीरे धीरे। जैसे कि हम ही हैं, अगर हम कुछ जल्दी जल्दी करेंगे तो बहुत सारी चीजें भूल जाएंगे कि नहीं भूल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी यही होता है, यहाँ पे भी क्रिस्टल्स के अंदर क्या आ जाता है बच्चों, defect आ जाता है। क्या आ जाता है?
defect आ जाता है, ठीक है। देख रहे हो यहाँ पे वैकेंसी क्रिएट हो जा रही है, यहाँ पे वो एटम आ ही नहीं पा रहा है, कहीं और जाके चले जा रहा है। आपको दिख रहा है ये एटम्स, ये एटम देखिए कहीं और चले गया आके, ठीक है, किसी और जगह पे जाके ऑक्यूपाई कर लिया है, ठीक है। So these are the crystal defects. अब ऐसा कौन होता है जो crystal defect ना शो करता है? तो कुछ हमारे आइडियल क्रिस्टल्स होते हैं ना, वो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पे, मतलब अगर उनका टेम्परेचर जीरो हो तो वो, अ, थोड़ा सा defect नहीं शो करते। लेकिन अगर आप उनका टेम्परेचर बढ़ा दोगे अबव जीरो, जीरो से अगर आप ज्यादा करोगे, ठीक है, अबव जीरो करोगे तो वो जितने भी क्रिस्टल्स हैं वो सब क्या शो करेंगे, defect शो करेंगे। मतलब आपको दो तीन चीजें बस याद करने की, जो आपके आइडियल क्रिस्टल्स होते हैं जिनका टेम्परेचर क्या रहता है जीरो डिग्री सेल्सियस, वो क्या शो करते हैं आपके, वो आपके crystal defects नहीं शो करते, ठीक है, बहुत ही मतलब माइनर शो करते हैं। लेकिन जो हमारे जीरो के ऊपर जितने डिग्री सेल्सियस वाले क्रिस्टल्स बनेंगे वो सारे क्रिस्टल्स में आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, defect देखने के लिए मिलेगा। क्या मिलेगा, defect. Defect मतलब वही इम्प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं है, ठीक है, मॉलिक्यूल्स उठ के कहीं भी चले गए, एटम्स उठ के कहीं भी चले गए, ठीक है। चलो आई थिंक आपको ये समझा होगा। तो चलो फटाफट मैं आपको यहाँ पे नोट्स भी लिखा के देता हूँ, ठीक है, कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं कौन कौन से पॉइंट्स हैं। तो पहला देखते हैं बच्चों, पहला देखते हैं कि naturally occurring crystalline substance do not have a perfect crystal structures, they have some disorder और रेगुलरिटीज इन द स्टेकिंग, ठीक है। तो बहुत सारे जब क्रिस्टल्स होते हैं छोटे-छोटे, जब वो आपस में जुड़ते हैं तो वो आपस में अच्छे से नहीं जुड़ पाते, जिसकी वजह से उनके अंदर क्या आ जाती है, इनरेगुलरिटीज आ जाती है, डिसऑर्डरनेस आ जाती है और वो परफेक्ट तरीके से अरेंज नहीं होते। तो ऐसे को हम लोग क्या बोलते हैं, crystal defect. Such irregularities arrangement of constituents particles is called as what? Defects or imperfection, ठीक है। अब वही जब आपस में नहीं जुड़ पाए तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डिफेक्ट्स बोलते हैं, ठीक है। देख रहे हो यहाँ पे वैकेंसी हो गई, क्रिएट हो गई, कोई और कहीं और पे चले गया कोई क्रिस्टल्स का एटम, ठीक है। Defects are created during the crystallization, ठीक है। क्रिस्टलाइजेशन जब होता है तभी क्रिस्टल्स फॉर्म होता है। अगर आप फास्टर रेट से करोगे तो defect ज्यादा आएगा, लेकिन अगर वही आप स्लोअर रेट से, रेट से क्रिस्टलाइजेशन करोगे तो हम defect को क्या कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं। एंड लास्ट वन इज क्या है आपका कि absolute zero temperature, ideal crystal have no imperfection, ठीक है। अगर हम जीरो, अ, जीरो टेम्परेचर पे कोई क्रिस्टल्स को बनाते हैं तो वो क्रिस्टल्स हमारा कैसा होता है, परफेक्ट क्रिस्टल्स होता है, ठीक है, इम्परफेक्शन उसमें नहीं होता है। लेकिन अबव जीरो डिग्री सेल्सियस आपको क्या मिलेगा, इसमें defect मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट, ठीक है, ये होते हैं आपके crystal defects. अब हम बच्चों देखेंगे, अब हम बच्चों देखेंगे कि crystal defects के कितने सारे टाइप होते हैं और कैसे इसको अरेंज किया गया, ठीक है, इस सिलेबस में पढ़ाने के लिए हम, हमें, ठीक है, आपको समझने के लिए, ठीक है। चलो, सो जो हम लोगों ने डिफेक्ट्स पढ़ा, so there are three type of defects. अब जो डिफेक्ट्स क्रिस्टल के अंदर आते हैं बच्चों, वो कितने टाइप के होते हैं, तीन तरीके के डिफेक्ट्स पॉसिबल है। कितने तरीके के defect पॉसिबल है, थ्री टाइप्स ऑफ डिफेक्ट्स। कौन से defect पॉसिबल है तो फटाफट देख लेते हैं कि थ्री टाइप्स के डिफेक्ट्स हमारे कौन कौन से। तो that is first one is our point defect, दूसरा है आपका लाइन defect, ठीक है, और थर्ड आपका आएगा that is called as what, plane defects, ठीक है। तीन तरीके के डिफेक्ट्स हमारे कौन कौन है बता दो फटाफट, point defects, line defects and Plane defects, point defects, line defects and plane defects, ठीक है। ये तीन तरीके के हमारे defect है बच्चों। अब हमें ये सब नहीं पढ़ना है, पता है हमारे सिलेबस में बस पॉइंट defect दिया हुआ है, तो बहुत ही इजी से हम पढ़ेंगे पॉइंट defect क्या होता है बच्चों। ध्यान से सुनना पॉइंट defect क्या होता है। देखो पॉइंट डिफेक्ट्स क्या होता है। अ, अगर, अगर हमारे जो एटम्स, आयंस और मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है, जो क्रिस्टल्स बनते हैं उसमें एटम्स, आयन और मॉलिक्यूल्स होते हैं, अगर उसमें इनरेगुलरिटीज आ जाए तो, इनरेगुलरिटीज मतलब समझते हो, जैसे देखो एक एटम्स, दो एटम, तीन एटम, चार एटम, पांच, छह, सात, अब ये एक लाइन में और एक रेगुलर पैटर्न में अरेंज है। क्या है? एक रेगुलर पैटर्न में अरेंज है, ठीक है। लेकिन अगर मान लो ये बीच वाला यहां से मिसिंग हो जाए, ये बीच वाला यहां से क्या हो जाए, मिसिंग आ जाए, हो जाए, ठीक है, मिसिंग हो जाए, ठीक है, तो यहां पे क्या क्रिएट हो जाएगा, एक defect क्रिएट हो जाएगा। क्या क्रिएट हो जाएगा, एक defect क्रिएट हो जाएगा। इसी को बोलते हैं पॉइंट डिफेक्ट्स। क्या बोलते हैं इसी को, पॉइंट डिफेक्ट्स। तो चलो फटाफट देखते हैं पॉइंट डिफेक्ट्स क्या होता है। These defects are arises in the crystalline solid due to irregular arrangement basis at the lattice point, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था कि बेसिस और लैटिस क्या होते हैं। बेसिस एक हाइपोथेटिकल स्ट्रक्चर्स होता है और लैटिस एक हाइपोथेटिकल स्ट्रक्चर्स होता है, और उस पे बेसिस के एटम्स आके कनेक्ट होते हैं। बेसिस मतलब आपका हो गया NaCl, ठीक है, MgCl, ये सब जो छोटे-छोटे आयंस होते हैं, ठीक है, ये क्या होते हैं, इन लोगों पे आप आके कनेक्ट होते हैं, इन लोगों पे आके क्या होते हैं, कनेक्ट होते हैं। तो अगर इनका अरेंजमेंट प्रॉपरली ना हो, अरेंजमेंट प्रॉपरली जैसे एक Na है तो एक Cl आना चाहिए, एक Na है तो एक Cl आना चाहिए, एक Cl है तो एक Na आना चाहिए। अब देखो बीच का गायब है और यहाँ पे क्या आ गया, Cl आ गया, ठीक है। तो अब ये लैटिस और बेसिस का अरेंजमेंट प्रॉपरली नहीं है, इनरेगुलर है, ठीक है। Na के बाद में, सॉरी, Na के बाद में यहाँ पे वापस से Na आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे Cl की vacancy क्या है, वैकेंट है, ठीक है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं पॉइंट डिफेक्ट्स। क्या बोलते हैं बच्चों को, बच्चों इसको पॉइंट defect. क्यों? क्योंकि हमारे जो बेसिस, बेसिस थे वो लैटिस पे अब आ ही नहीं पाए, ठीक है। ये जो हमारा लैटिस पॉइंट था इसके ऊपर बेसिस के एटम आ पाए क्या, नहीं आ पाए, देखो एक गायब है, ठीक है। So that is called as what बच्चों, पॉइंट डिफेक्ट्स। क्या बोलते हैं इसी को, पॉइंट defect, ठीक है। चलो अब हमें सब तो पढ़ना नहीं, हमें पॉइंट defect पढ़ना है। तो चलो देखते हैं पॉइंट डिफेक्ट्स क्या होता है। तो बच्चों ये हमारा पॉइंट defect और बेसिकली इसके तीन टाइप होते हैं। कौन कौन से तीन टाइप होते हैं? एक होता है हमारा stoichiometric defect, दूसरा होता है हमारा इंप्यूरिटीज defect, थर्ड होता है हमारा नॉन stoichiometric defect. तो बता दो फटाफट पॉइंट defect के तीन टाइप कौन कौन से, स्टोइकियोमेट्रिक्स, इंप्यूरिटीज और नॉन stoichiometric defect. चलो हम फटाफट देखेंगे कि stoichiometric डिफेक्ट्स क्या होता है, ये तो हम बाद में देखने वाले, लेकिन पहले इसके भी अपने अपने टाइप है, इसके भी अपने अपने क्या है, टाइप है। तो पहले हम लोग टाइप देख ले तो चीजें क्लियर करके रखते हैं कि अच्छा ये, ये हमें पढ़ना है, ठीक है। चलो अब देखो जो आपका stoichiometric defect होता है उसके भी चार टाइप होते हैं हमारे, vacancy defects, self interstitial defects, ठीक है, scottky defects और लास्ट वन है हमारा Frenkel defect. और दूसरा हम लोग पढ़ेंगे प्यूरिटी डिफेक्ट्स। अब ये प्यूरिटी डिफेक्ट्स के भी अपने बच्चों दो टाइप होते हैं, एक होता है सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटीज डिफेक्ट्स और दूसरा होता है interstitial इंप्योरिटीज डिफेक्ट्स। कितने टाइप होते हैं इसके? दो टाइप, सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटीज डिफेक्ट्स और interstitial इंप्योरिटीज defect. और थर्ड वन है हमारा नॉन stoichiometric defect. तो नॉन stoichiometric defect के भी दो टाइप होते हैं बच्चों, एक है आपका मेटल एक्सेस डिफेक्ट्स और दूसरा है मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट्स। तो ये सारा कंटेंट मैं यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ और बहुत ही ईजी से। बस आपको बच्चों एक काम करना है, आपके मोबाइल से, आपके आंखों से आपके मोबाइल को नहीं हटाना, अदरवाइज आप कॉन्सेप्ट छोड़ जाएंगे, ठीक है। चलो ठीक है, तो हम पहले स्टार्ट करेंगे बच्चों, क्या स्टार्ट करेंगे बता दो, आप ही लोग बता दो। दैट इज stoichiometrics defects क्या होता है, stoichiometric defects क्या होता है, पहले हम ये चालू करेंगे, ठीक है। चलो देखते हैं व्हाट इज stoichiometrics defects. अब ये stoichiometric defects क्या होता है, ध्यान से सुनना। स्टोइकियोमेट्रिक क्या होती है, ध्यान से सुनना। देखो, अगर हमारा NaCl का क्रिस्टल्स बनाना है, NaCl का क्रिस्टल्स बनाना है बच्चों, अगर हमको NaCl का क्रिस्टल्स बनाना है तो NaCl एक केमिकल्स कंपाउंड फॉर्म करने के लिए Na का एक रेशियो लगेगा और Cl का कितना लगेगा, एक एक रेशियो लगेगा। कितना लगेगा, एक एक रेशियो दोनों के हमें लगेंगे। लगेंगे कि नहीं लगेंगे, ठीक है। तो मान लो मुझे 100 मोल, 100 मोल NaCl फॉर्म करना है, तो इसमें से हमें Na का 50 लगेगा और Cl का कितना लगने वाला है, 50 50। कितना लगने वाला है, 50 ये 50 वो, ये दोनों आपस में मिलके क्या बनाएंगे, 100 ml of what, 100 mole of what, NaCl। क्या बनाएंगे, 100 मोल ऑफ व्हाट, NaCl, ठीक है। चलो, तो यही चीजें हैं यहाँ पे कि स्टोइकियोमेट्रिक्स इसकी क्या होती है, वन रेशियो वन। क्या होती है, वन रेशियो वन, इसी को बोलते हैं स्टोइकियोमेट्रिक। जैसे देखो, आपको अगर MgCl का कंपाउंड फॉर्म करना है, किसका फॉर्म करना है, MgCl2 का कंपाउंड फॉर्म करना है, तो इसकी स्टोइकियोमेट्रिक्स क्या रहेगी, Mg आपका वन के रेशियो में रहेगा और Cl2 आपके कितने रेशियो में रहेगा, टू के रेशियो में रहेगा, मतलब वन रेशियो टू, मतलब Mg के कंपेरिजन Cl का आपका रेशियो कितना होना चाहिए, डबल। यही आपका स्टोइकियोमेट्रिक होता है। मतलब अगर, अगर आपको MgCl2 फॉर्म करना है किसी क्रिस्टल्स के अंदर, ठीक है, मान लो सौ दो सौ एम एल फॉर्म करना है, सौ एम एल ही मान लो फॉर्म करना है, ठीक है, तो इसके अंदर, इसके अंदर आपका Mg कितना होना चाहिए, Mg बिल्कुल Cl के कंपेरेटिवली कितना होना चाहिए, आधा होना चाहिए। कितना होना चाहिए Cl के कंपेरेटिवली, आधा। जैसे कि अगर आप इसको 50 लेते हो तो इसको आपको कितना लेना पड़ेगा, Cl को 100 लेना पड़ेगा। कितना लेना पड़ेगा, 100। तो यही हो गया आपका स्टोइकियोमेट्रिक। क्या हो गया ये आपका स्टोइकियोमेट्रिक, ठीक है। तो स्टोइकियोमेट्रिक्स क्या बताता है, number of cations and anions जो हमारे होते हैं वो एज अ फिक्स रेशियो में होते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं स्टोइकियोमेट्रिक्स कंपाउंड। क्या बोलते हैं उसी को, स्टोइकियोमेट्रिक्स कंपाउंड। आई थिंक आपको पहले स्टोइकियोमेट्रिक्स कंपाउंड समझा होगा। तो बच्चों स्टोइकियोमेट्रिक्स कंपाउंड क्या होता है, आपका जो कटायंस और जो अनायंस होता है वो एक फिक्स्ड रेशियो में होते हैं, ठीक है, एक फिक्स नंबर में होते हैं, एक फिक्स रेशियो में जैसे होते हैं। जैसे NaCl का रेशियो क्या है, वन रेशियो वन, ये आपका क्या हो गया, स्टोइकियोमेट्रिक्स कंपाउंड। अब देखते हैं स्टोइकियोमेट्रिक्स डिफेक्ट्स क्या होता है। तो स्टोइकियोमेट्रिक defects में क्या होता है कि जो आपके स्टोइकियोमेट्रिक्स कंपाउंड्स होते हैं उनके रेशियो में कोई चेंजेस नहीं आएगा, ठीक है, वो जो डिफेक्ट्स होगा उसके रेशियो में कोई चेंजेस नहीं आएगा, ठीक है। जैसे देखो, ये defect कैसे होगा, मैंने क्या बताया था आपको, हंड्रेड एम, हंड्रेड मोल का NaCl लेना है तो 50-50 लगेंगे, ठीक है, 50-50 लगेंगे तो आपका ये हो गया स्टोइकियोमेट्री। अभी डिफेक्ट्स क्या होगा, देखो डिफेक्ट्स क्या होगा, Na का, अ, जब क्रिस्टल्स बनेगा तो Na का 45 मोल ही आएगा और Cl का 45 ही आएगा, तो 45 45 कितना हो जाएगा, 90, ठीक है। तो दोनों आपके फिक्स्ड रेशियो में ही है, जितना Na आ रहा है उतना Cl आ रहा है, जितना Na आ रहा है उतना Cl आ रहा है, बस हमें नंबर ऑफ कटायंस और नंबर्स ऑफ अनायंस में क्या हो जा रही है, कमी हो जा रही है। नंबर ऑफ कटायंस और नंबर ऑफ अनायंस में क्या हो जा रही है, कमी हो जा रही है, हो जा रही है कि नहीं हो जा रही है, ठीक है। तो यही आपका होता है स्टोइकियोमेट्रिक्स पॉइंट डिफेक्ट्स। ये आपका क्या होता है, स्टोइकियोमेट्रिक पॉइंट defect, मतलब कुछ पॉइंट्स आपके नहीं रहेंगे, जैसे 100 होना चाहिए लेकिन अब क्या हुआ, 45-45 लोगों ने ही मिलकर आपस में फॉर्म किया और बाकी, अ, जो थे वो गायब है। 45 45 कितना हो गया, 90, और बाकी जो आने चाहिए थे 100 आने चाहिए थे, मतलब 5 और Na 5 और Cl के आने चाहिए थे और ये बनाने चाहिए थे, ठीक है, तो ये अब नहीं आए, तो इसी को हम लोग बोलते हैं स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट्स। मतलब आपको एक चीज क्लियर हो गई कि स्टोइकियोमेट्रिक्स में फिक्स नंबर ऑफ कटायंस और अनायंस क्या होते हैं बच्चों, प्रेजेंट होते हैं। फिक्स नंबर ऑफ कटायंस और अनायंस क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और डिफेक्ट्स में भी क्या होगा, वो दोनों फिक्स ही रहेंगे, बस हो सकता है कुछ एटम्स ना आए, कुछ एटम्स Na के नहीं आएगा तो Cl का भी नहीं आएगा, ठीक है। तो वो जो डिफेक्ट्स क्रिएट होगा उसको हम लोग बोलते हैं स्टोइकियोमेट्रिक्स पॉइंट डिफेक्ट्स। क्या बोलते हैं उसको, स्टोइकियोमेट्रिक्स पॉइंट defect, ठीक है। चलो आई थिंक आपको ये समझा होगा कि स्टोइकियोमेट्रिक्स कंपाउंड्स क्या होते हैं। कहाँ गया यार, चलो अब हम देखते हैं फटाफट स्टोइकियोमेट्रिक्स डिफेक्ट्स, ठीक है। पहला है stoichiometrics compound, there are fix ratio of cations and anions are present. जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आपका एक Na आएगा तो दूसरा Cl आएगा, तो Na और Cl का एक मॉलिक्यूल्स बनाने के लिए Na और Cl अगर आपको लग रहा है तो Na कितना लग रहा है 1 और Cl कितना लग रहा है 1, तो फिक्स्ड रेशियो ऑफ क्या होते हैं कटायंस और अनायंस, और इसी को हम लोग बोलते हैं स्टोइकियोमेट्रिक्स कंपाउंड। दूसरा है अब स्टोइकियोमेट्रिक्स डिफेक्ट्स क्या होते हैं, तो these defects contain what cations and anions remains as a same as a chemical formula. मतलब इस defect के अंदर भी क्या होगा, आपके कटायंस और अनायंस का जो रेशियो होगा वो क्या होगा, सेम ही होगा। क्या होगा, सेम ही होगा। बस अगर आपको 100 मोल का NaCl बनाना है तो हो सकता है 45-45 ही लोग ये आए और 90 ही बनाए और कुछ पॉइंट वहां पे छूट जाए, तो that is called as what, stoichiometrics point defects. क्या बोलते हैं, स्टोइकियोमेट्रिक्स पॉइंट डिफेक्ट्स, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखेंगे स्टोइकियोमेट्रिक्स पॉइंट डिफेक्ट्स के there are four type, four type of stoichiometrics point defects होते हैं। कौन कौन सी चार टाइप होते हैं, पहले हम लोग टाइप देख लेते हैं। पहला है vacancy defect, दूसरा है सेल्फ interstitial defect, तीसरा है schottky defect और चौथा है Frenkel defect. ये चार टाइप के स्टोइकियोमेट्रिक्स डिफेक्ट्स होते हैं। पहला बताओ क्या है बच्चों, vacancy defects, दूसरा क्या है बताओ सेल्फ interstitial defects, थर्ड क्या है schottky defect एंड फोर्थ क्या है Frenkel defect, ठीक है। क्या है Frenkel defect. चलो अब हम देखेंगे पहला बच्चों कि what is vacancy defects. Vacancy defects क्या होता है बताओ मुझे, vacancy defects क्या होगा। देखो vacancy defects क्या होगा, मान लो ये हमारा छोटे छोटे एटम्स है, ठीक है, हो सकता है किसी एक केस में इस एटम के नीचे एक और एटम आना चाहिए पर ये ना आया हो, ठीक है, हमने टेम्परेचर बढ़ा दिया हो, ठीक है, क्रिस्टलाइजेशन एट फास्टर रेट पे कर दिया हो, तो वो एटम ना आया हो, जल्दी जल्दी में वो छूट गया हो, तो क्या क्रिएट हो गया यहाँ पे, वैकेंसी। इसी को बोलते हैं बच्चों वैकेंसी डिफेक्ट्स। क्या बोलते हैं इसी को, वैकेंसी डिफेक्ट्स। ठीक है, चलो हम पढ़ेंगे पहला वैकेंसी डिफेक्ट्स। क्या पढ़ेंगे, वैकेंसी defect. तो चलो फटाफट देख लेते हैं वैकेंसी defect का डायग्राम। देख रहे हो ये, इस डायग्राम में क्या हो रहा है, सारे एटम्स आ गए, लेकिन जब ये बन रहा था तो ठीक है सही बना, जब ये बना तो यहाँ का एक का एक एटम क्या है, गायब है। जैसे यहाँ पे एक एटम गायब है तो यहाँ पे बच्चों क्या क्रिएट हो गया, वैकेंसी क्रिएट हो गई। क्रिएट हो गई कि नहीं vacancy, and this vacancy is created by what, atoms, ions ने क्रिएट किया है। ठीक है, so that is called as what, vacancy defect. क्या बोलते हैं इसी को, वैकेंसी defect. तो जब ये क्रिस्टलाइजेशन होता है तो यही इसी टाइम ये वैकेंसी आने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। ठीक है, क्रिस्टल्स आपस में फटाफट फटाफट बनना शुरू होते हैं और कोई एक पोजीशन अनऑक्यूपाइड हो जाता है। ठीक है, तो उसी के थ्रू हमारा क्या हो जाता है, वैकेंसी क्रिएट हो जाता है। क्या क्रिएट हो जाता है, वैकेंसी क्रिएट हो जाता है। ठीक है, चलो देखते हैं कुछ इसके पॉइंट्स। अब देखो, during the crystallization the particles are missing from its regular sites, ठीक है, एंड क्रिएट अ वैकेंसी। अब जब क्रिस्टलाइजेशन होता है तो ये पार्टिकल्स अपने रेगुलर साइड से क्या है, मिसिंग है, और यहाँ पे क्या क्रिएट कर रहा है, vacancy. This vacancy is called as what, vacancy defect. इसी को क्या बोलते हैं, वैकेंसी defect. और vacancy can be created when the substance is heated. Vacancy तभी क्रिएट हो सकती है जब सब्सटेंस को हम लोग क्या करते हैं, हीट करते हैं। हीट करेंगे तो मॉलिक्यूल्स इधर उधर चले जाएंगे, और जब उसको रिक्रिस्टलाइज करेंगे ठंडा करके तो जुड़ते टाइम वही गड़बड़ियां हो जाती है वहां पे। ठीक है, अब देखो अगर वैकेंसी डिफेक्ट्स होता है तो क्या-क्या प्रॉब्लम देखने के लिए मिलते हैं उस क्रिस्टल्स के अंदर, ध्यान से देखना। अगर वैकेंसी डिफेक्ट्स आपका होता है तो आपका पार्टिकल्स क्या है, नहीं आया है, कम है, तो आपका जो मास ऑफ द सब्सटेंस क्या हो जाएगा, डिक्रीज। देखो यहाँ पे भी एक आता, यहाँ पे एक आता, तो मास आपका क्या हो जाता, बढ़ जाता। लेकिन अब ये दोनों यहाँ पे आए ही नहीं, तो मास आपका क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। दूसरा, वॉल्यूम रिमेन्स अनचेंज, इसने इतना जगह घेरा हुआ है तो अभी भी इतना ही जगह घेरा हुआ है, कम है क्या, नहीं, कुछ कम है क्या, कहीं चिपक गया है, फिर कुछ ऐसा हुआ है क्या, नहीं, वॉल्यूम रिमेन्स अनचेंज। और याद रखना कभी भी मास कम होगा तो डेंसिटी भी क्या हो जाएगी, कम, तो density of the substance what, decreases, density of the substance decreases. सबको समझा बच्चों वैकेंसी डिफेक्ट्स क्या होता है? मजा आ रहा है ना इस चैप्टर में? तो जरूर वीडियो को लाइक करें और चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब करके रखें। क्यों? क्योंकि इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से रिलेटेड सारे प्रैक्टिकल्स अवेलेबल है ट्वेल्थ के। ठीक है, थर्टी आउट ऑफ थर्टी मार्क्स कैसे पाना है वो भी इसमें दिया हुआ है। और ये लेक्चर्स मैं स्टार्ट करूं, ये छठवां पार्ट है बच्चों, आप पूरा पार्ट इसका जरूर देखें। इस पे halogen derivatives के भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट, बहुत सारे चैप्टर्स मैंने कवर किए, प्लीज उसको वॉच करें। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखेंगे बच्चों हमारा सेल्फ interstitial defects. क्या देखेंगे? सेल्फ interstitial defect. याद है कि नहीं आपको? याद है कि भूल गए?
ठीक है, आप भूल तो नहीं गए कि stoichiometrics पॉइंट defect से कितने टाइप हैं, vacancy defect, self interstitial defect. तो अब मैं जो दूसरा चालू करने जा रहा हूं बच्चों क्या है वो सेल्फ interstitial defect. ठीक है, याद है ना सबको? तो याद करके रखो उसको, अदरवाइज गड़बड़ हो जाएंगी चीजें। ठीक है, चलो चलो देखेंगे हम लोग सेल्फ interstitial defect क्या होता है। तो ध्यान से देखो बच्चों, सेल्फ interstitial defect क्या होता है। कोई एक पार्टिकल्स होता है, या तो वो अपने पोजीशन को छोड़ के इंटरस्टिशियल पोजीशन पे आ जाएगा। अब बहुत सारे बच्चों को डाउट होता है, मैं बार बार बोलूंगा भी कि interstitial defects, interstitial पॉइंट, तो ध्यान से सुनो, बस एक छोटा सा चीज सुन लो, ठीक है, कॉमन सा चीज। मान लो ये आपके चार क्रिस्टल्स के आयन से, इसके बीच की जो खाली जगह होती है ना, इसी को हम लोग बोलते हैं इंटरस्टिशियल। क्या बोलते हैं उसको? इंटरस्टिशियल। अब इसी के अंदर कोई एटम्स पहुंच जाएगा, कोई एटम्स पहुंच जाएगा, इसी को बोलते हैं interstitial defects. क्या बोलते हैं इसी को? इंटरस्टिशियल। देखो देखो यहाँ पे एक रेगुलर अरेंजमेंट है कैटायंस और अनायंस का, और उसके बाद क्या हो रहा है, एक पॉइंट देखो यहाँ पे एक्स्ट्रा आ जा रहा है, एक पॉइंट से यहाँ पे देख लो, ये देखो एक पॉइंट से यहाँ पे क्या आ गया, एक्स्ट्रा आ गया। ठीक है, सो दीज एक्स्ट्रा पार्टिकल्स कहाँ चले गया, वो इंटरस्टिशियल साइड पे। कहाँ चले गया? इंटरस्टिशियल। अब इंटरस्टिशियल मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है, जो एटम्स, आयंस और मॉलिक्यूल्स अरेंज होते हैं उसके बीच में जो खाली जगह होता है इसको क्या बोलते हैं? इंटरस्टिशियल साइड। तो वहां पे देख रहे हो एक एक्स्ट्रा एटम चले गया, so that is called as what, self interstitial defect. कभी कभी ये क्या होता है कि वो अपने जगह को छोड़ के किसी और जगह पे चले जाता है, उसको भी हम लोग क्या बोलते हैं? सेल्फ interstitial defect. तो चलो देखते हैं इसको हम कैसे बता सकते हैं। ठीक है, इसके कई सारे टाइप हैं, इसके दो टाइप है बेसिकली, एक होता है फर्स्ट वे और दूसरा होता है सेकेंड वे। ठीक है, so when the particles occupied at the interstitial site, this is called as what, self interstitial defects. ठीक है, इसके दो टाइप है, एक हमारा फर्स्ट वे और दूसरा हमारा आएगा अभी सेकेंड वे। ठीक है, तो जब हमारा पार्टिकल्स क्या करेगा, ऑक्यूपाइड करेगा इंटरस्टिशियल पोजीशन पे, किस, ठीक है, इंटरस्टिशियल पोजीशन पे ऑक्यूपाई करेगा तो उसको बोलेंगे सेल्फ interstitial defect. तो कौन कौन से दो टाइप है बताओ, फर्स्ट वे और सेकंड वे। चलो हम देखेंगे पहला फर्स्ट वे, यही है हमारा फर्स्ट वे। अब इस फर्स्ट वे में क्या है, फर्स्ट वे में क्या है, कोई एक्स्ट्रा पार्टिकल्स आके इस इंटरस्टिशियल पोजीशन पे क्या कर रहा है, ऑक्यूपाई कर रहा है, कर रहा है कि नहीं, इसी को बोलते हैं फर्स्ट वे। और सेकंड वे क्या है बताओ, सेकंड वे देखो रेगुलर साइड से मिसिंग है, मतलब जो इसका रेगुलर होना चाहिए, जैसे ये देखो ये रेगुलर अरेंजमेंट, इसके एक के नीचे एक अरेंजमेंट, और यहाँ का पार्टिकल्स क्या है, मिसिंग है, तो रेगुलर पोजीशन से मिसिंग होके किसी इंटरस्टिशियल पोजीशन पे चले जाता है, किसी दूसरे पोजीशन के इंटरस्टिशियल एटम में चले जाता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं सेकंड वे। क्या बोलते हैं? सेकंड वे। सबको समझा फर्स्ट वे और सेकंड वे, ठीक है, किसी को कुछ डाउट नहीं है। अब यहाँ पे एक्स्ट्रा आइटम आ गया तो मास क्या हो जाएगा, इंक्रीज, डेंसिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज, वॉल्यूम्स रिमेन्स अनचेंज्ड। यहाँ पे भी क्या है, उसी एटम्स का आ गया, यहाँ पे कोई कहीं एक्स्ट्रा आया है क्या, देखो उसी एटम का, उसी एटम मतलब उसी क्रिस्टल का एटम यहाँ पे चले आया, तो कहीं बाहर से आया है क्या कुछ, नहीं, तो मास आपका सेम रहने वाला है, डेंसिटी आपकी सेम रहने वाली है और वॉल्यूम भी आपका चेंज नहीं होने वाला है। ठीक है, आपको मैं फटाफट नोट्स दे देता हूं यहाँ पे, तो ध्यान से सुनो। देखो क्या होता है, extra particles is present At the interstitial position due to presence of extra particles, mass increases, density increases, volume does not change. इसका फटाफट देख लेते हैं सेकंड वे। सेकंड वे क्या है बता दो। The particles get shifted from its original position and occupy the interstitial position and this shifted particles create what? Vacancy. ये आपका क्या क्रिएट कर देता है? Vacancy. इसमें बताओ डेंसिटी, मास, वॉल्यूम सब क्या रहेगा यहाँ पे? सेम रहेगा। ठीक है, सबको समझा क्या ये सेल्फ interstitial defects? ओके, मैं आगे बढ़ूं। चलो सो बच्चों नेक्स्ट देखेंगे हमारा schottky defect. क्या देखेंगे? Schottky defect. तो चलो हम देखते हैं फटाफट हमारा schottky defect क्या है। देखो कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर्स होता है schottky defect में। अब ये क्या है, क्या क्या है समझो, यहाँ पे ध्यान से सुनो। आपको पता है क्रिस्टल्स के अंदर आपके क्या होते हैं, कटायंस और अनायंस। अब schottky defect में क्या होता है कि यहाँ पे इक्वल नंबर ऑफ कटायंस और अनायंस मिसिंग होते हैं। मतलब देखो यहाँ पे क्या होना चाहिए, पॉजिटिव के बाद नेगेटिव आना चाहिए, तो नेगेटिव मिसिंग है, नेगेटिव के बाद क्या आना चाहिए, पॉजिटिव आना चाहिए। अब ये पॉजिटिव मिसिंग है, मतलब यहाँ पे इक्वल नंबर ऑफ तुम्हारे कटायंस भी मिसिंग और इक्वल नंबर मतलब अनायंस भी तुम्हारे मिसिंग। मतलब समझ रहे हो, एक कटायंस अगर जाएगा तो दूसरा अनायंस को लेके जाएगा, तो this is called is what Frenkel defect. ठीक है, तो इस क्रिस्टल्स में क्या होता है, तुम्हारे इक्वल नंबर ऑफ कटायंस और अनायंस क्या होते हैं, मिसिंग होते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे सुनो, यहाँ पे अगर कटायंस अनायंस दोनों मिसिंग है, कटायंस अनायंस दोनों मिसिंग है, तो एट ए टाइम कितना होल क्रिएट होगा यहाँ पे, टू होल क्रिएट होगा। कितना होल क्रिएट होगा, टू होल क्रिएट होगा एट अ टाइम, जब तुम्हारे कटायंस और अनायंस यहाँ पे क्या हो जाएंगे, मिसिंग हो जाएंगे। ठीक है, चलो ये बहुत ही अच्छे से आपको समझ जाएगा schottky defect क्या है, बहुत ईजी, खाली आपको क्या याद रखना है कि यहाँ पे एट अ टाइम एक कटायंस और एक अनायंस दोनों यहाँ से गायब हो जाते हैं, दोनों यहाँ से क्या हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं। ठीक है, चलो फटाफट कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं बच्चों। यहाँ पे देखो, in ionic, uh, in ionic solid equal number of cations or anions missing their original position and create a vacancy. ठीक है, पर ionic pair loss, पर आयनिक पेयर लॉस समझते हो, मतलब एक कटायंस और एक अनायंस अगर निकल रहा है तो कितने होल क्रिएट हो रहे हैं यहाँ पे, टू होल क्रिएट हो रहे हैं। कितने होल क्रिएट हो रहे हैं, टू होल। क्यों, क्यों टू होल क्रिएट हो रहे हैं, क्योंकि एक आपका कटायंस जा रहा है और एक आपका अनायंस जा रहा है। ठीक है, तो देखो देख लो यहाँ पे एक आपका टू होल तो क्रिएट हो रहा है, लेकिन किसके थ्रू क्रिएट हो रहा है, मिसिंग ऑफ व्हाट कटायंस और अनदर मिसिंग ऑफ व्हाट अनायंस। अब देखते हैं अगला, अगला हम देखेंगे कि कुछ condition for formation of schottky defect, क्या क्या कंडीशन है, कैसे कैसे schottky defect फॉर्म हो रहा है, क्या क्या कंडीशन है उसके लिए। ठीक है, schottky defect कब फॉर्म होगा और कब फॉर्म नहीं होगा। ठीक है, तो ध्यान दो, schottky defects found in ionic compound, किसके अंदर schottky defects आएगा, पहले तो याद रखो आयनिक कंपाउंड के अंदर आएगा। High degree of ionic character होना चाहिए, कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ अनायंस ज्यादा होना चाहिए, that is high coordination number of anions, and last है small difference between size of cations और अनायंस। कटायंस और अनायंस के साइज में क्या होना चाहिए, स्मॉल डिफरेंस होना चाहिए। एक बार और देख लो कंडीशन क्या क्या है। ठीक है, कंडीशन क्या क्या है, एक तो schottky defects हमेशा आयनिक कंपाउंड में देखने के लिए ही मिलेगा। आयनिक कंपाउंड कौन होते हैं, आपको पता होगा कि पीरियोडिक टेबल में group one, group one and group two, ठीक है, हेली नागो रब से फरियाद, और दूसरा है मतलब, लिथियम पोटेशियम, ये सब आपके क्या होते हैं, आयनिक कंपाउंड होते हैं। पता है ना आपको पीरियोडिक टेबल, ये देखो इधर वाले जो होते हैं ये सब आपके क्या फॉर्म करते हैं, आयनिक कंपाउंड फॉर्म करते हैं। क्या फॉर्म करते हैं, आयनिक कंपाउंड। तो, अ, schottky defect फॉर्म करने के लिए पहले तो कंपाउंड क्या होना चाहिए, आयनिक होना चाहिए। दूसरा उसका क्या होना, क्या होना चाहिए, High degree of ionic character होना चाहिए। आयनिक कैरेक्टर क्या होना चाहिए? हाई डिग्री होनी चाहिए, मतलब ज्यादा होनी चाहिए आयनिक कैरेक्टर। जैसे Na और Cl में आयनिक कैरेक्टर्स क्या होता है? बहुत ज्यादा होता है। तीसरा पॉइंट, हाई कोऑर्डिनेशन नंबर होना चाहिए। कोऑर्डिनेशन समझते हो, एक दूसरे से जो जुड़ने की एबिलिटी होती है वो ज्यादा होनी चाहिए, तो हाई कोऑर्डिनेशन नंबर होना चाहिए। एंड लास्ट वन, कटायंस और अनायंस के बीच में ज्यादा साइज डिफरेंस नहीं होना चाहिए। जैसे देखो मान लो कटायंस इतना बड़ा है तो अनायंस थोड़ा ही बड़ा हो रहेगा तो चलेगा, ठीक है, ज्यादा नहीं बढ़ेगा, ये, ये ऐसा नहीं होना चाहिए कटायन छोटा होना चाहिए और अनायंस बहुत बड़ा हो जाना चाहिए, ठीक है। तो कटायंस और अनायंस के जो साइज डिफरेंस है वो क्या होना चाहिए, लगभग सेम होना चाहिए, ज्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए। So that is all about of what Schottky defect. तो आपको पता चला schottky defect क्या होता है। जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों वही है कि एक क्रिस्टल्स के अंदर, ठीक है, नंबर ऑफ कटायंस और नंबर ऑफ अनायंस, मतलब same equal number of cations और अनायंस क्या होते हैं, मिसिंग होते हैं। अगर एक कटायंस निकल रहा है तो एक अनायंस भी निकल रहा है। So that is called as what, Schottky defect, ठीक है। पर आयनिक कंपाउंड्स कितने होल क्रिएट होंगे बताओ, अगर एक आयंस निकलेगा, मतलब पर आयनिक, पर आयनिक पेयर्स, सॉरी पर आयनिक पेयर, मतलब पर आयनिक पेयर मतलब एक कटायंस और एक अनायंस निकलेगा तो कितना होल क्रिएट होगा, टू होल क्रिएट होगा। देख रहे हो, ये यहाँ पे वैकेंसी क्रिएट हो गई, क्या क्रिएट हो गई यहाँ पे, वैकेंसी क्रिएट हो गई, ठीक है। आपको सबको समझ में आ रहा है ये चीजें। अब लास्ट में हम लोग देखेंगे इसका consequences, consequences of schottky defect. तो पहला कॉन्सिक्वेंसेस देखो क्या होता है schottky defect के अंदर, क्या होता है, आपके इक्वल नंबर ऑफ कटायंस और अनायंस मिसिंग है। देखो एक कटायंस और एक अनायंस दोनों मिसिंग है, इक्वल नंबर ऑफ कटायंस और अनायंस मिसिंग है। तो बताओ इसके मास में क्या आ रहा है, मास आपका डिक्रीज हो रहा है, डेंसिटी भी क्या हो जा रही है, डिक्रीज हो रही है, पर वॉल्यूम में कोई चेंजेस आ रहा है क्या, नहीं, no change in the volume, no change in the volume. एक चीज और बताओ, इसमें क्या हो रहा है, देखो एक कटायंस और एक अनायन जा रहा है, तो किस, किसमें पॉजिटिव चार्ज बढ़ रहा है या नेगेटिव चार्ज कम हो रहा है, ऐसा कुछ हो रहा है क्या, नहीं, दोनों एक साथ निकल रहे हैं। इसका मतलब इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज क्या है, सेम सेम है। देखो अगर यहां से एक पॉजिटिव निकल जा रहा है, एक नेगेटिव निकल जा रहा है, तो ऐसा कुछ होगा क्या, यहाँ पे कटायंस की संख्या बढ़ जाएगी, अनायंस की संख्या कम हो जाएगी, ऐसा होगा क्या, नहीं। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी क्या रहता है, मेंटेन रहता है। इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी क्या रहता है, मेंटेन, मतलब अगर यहाँ पे एक प्लस है तो दूसरा माइनस वाला है, ठीक है, उसको पकड़ने के लिए, ठीक है। चलो देखते हैं फटाफट। The number of ions decrease हो रहा है तो मास डिक्रीज हो जाएगा, डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगा, पर volumes remains unchanged. The number of missing cations and anions is equal, hence the electrical neutrality is maintain. Cations और अनायंस हमारा इक्वली निकल जा रहा है, तो ना कोई बढ़ रहा है ना कोई घट रहा है, ठीक है। सो दैट्स वाई ना कटायंस की संख्या बढ़ रही है ना अनायंस की संख्या कम हो रही है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी हमारा क्या हो रहा है यहाँ पे, मेंटेन हो रहा है। सबको समझ में आ रहा है क्या कॉन्सिक्वेंसेस? चलो अब बच्चों फटाफट मुझे चौथा टाइप बताओ क्या है, आपको ही बताना है चौथा टाइप क्या है, ठीक है। जल्दी comment में comment, comment में comment बॉक्स में comment करो कि आपका चौथा टाइप क्या है। That is your Frenkel defects. क्या है आपका frenkel defect. चलो हम लास्ट पढ़ेंगे frenkel defects, सॉरी इसका मैं एग्जांपल भूल गया था, एक मिनट एक मिनट। <laughs> एग्जांपल है आपका NaCl, NaBr और KCl। These are the best example of what Schottky defect. ये एक मार्क्स के लिए एमसीक्यू में आता है, एमसीक्यू में आ जाता है कभी-कभी, और कभी-कभी वन मार्क्स में भी आता है, ठीक है। इसको बहुत ही अच्छे से याद रखिए आप लोग कि आपके जो This are the example. अब, अब हम लोग चलेंगे अपने लास्ट वन, ठीक है, that is our Frenkel defects. अब देख, ध्यान से देखिए बच्चों, Frenkel defects क्या है, बहुत ही अच्छे से देखिएगा। Schottky और Frenkel में क्या defect होता है, बहुत सारे बच्चों को ये डाउट क्लियर नहीं होता है, ठीक है। चलो हम देखेंगे Frenkel defects क्या होता है। अब Frenkel defects में आप देख रहे हैं, देखो जो कटायंस और अनायंस का पहले साइज देखो, कटायंस के साइज क्या है छोटे और अनायंस के साइज ज्यादा ही बड़े। तो कटायंस क्या कर रहा है, अपने पोजीशन से, मतलब अपने रेगुलर पोजीशन से निकल के ना कहीं और पहुंच जा रहा है, कहीं और पहुंच जा रहा है। देखो यहाँ पे cations anions cations anions cations anions, और देखो ये एक्स्ट्रा कटायंस आ गया है। कहां से आ गया है ये अनायंस और कटायंस, यहाँ कटायंस होना चाहिए पर ये अपने रेगुलर साइड से निकल के कहां पहुंच गए, किसी interstitial पोजीशन पे पहुंच गए। कहां पहुंच गया, किसी interstitial पोजीशन पे पहुंच गया है। और यही होता है आपका Frenkel defect, यही होता है कि आपका Frenkel defect. मतलब, मतलब ये कुछ गायब नहीं हो जाते हैं, ये अपने ही पोजीशन से निकल जाते हैं और किसी interstitial पोजीशन पे चले जाते हैं। छोटे होते हैं ना, मैंने क्या बोला, साइज डिफरेंस क्या इनका छोटा है, कटायंस का साइज छोटा है और अनायंस का बड़ा है। अब कोई छोटा सा साइज है तो कहीं से भी खिसक के कहीं भी चले जा सकता है, जाता है कि नहीं जाता है, ठीक है। So that is called as what, Frenkel defect. इसी को क्या बोलते हैं बच्चों, Frenkel defect, ठीक है। तो कटायंस अपने रेगुलर साइड से निकल के किसी interstitial पोजीशन पे आ जाता है और वहां पे वैकेंसी क्रिएट कर देता है, और वहां पे क्या क्रिएट कर देता है, वैकेंसी। तो that is called as what, Frenkel defects. क्या बोलते हैं इसको, Frenkel defect. तो हियर आर द पॉइंट्स जो आपको लिखना है। Ions of the ionic compounds missing from it their regular position and occupy the interstitial position, ठीक है। देखो अब ये रेगुलर पोजीशन से अपने निकल के interstitial पोजीशन पे क्या कर रहा है, ऑक्यूपाई कर रहा है। Cations are usually smaller than the anions. मैंने आपको बता दिया कि कटायंस का साइज आप स्मॉल रखना डायग्राम बनाते टाइम भी, और अनायंस का साइज बड़ा रखना, ठीक है। तो cations occupy interstitial sites, cations यहां से निकल के interstitial साइट्स पे पहुंच गया। अब वहां पे क्या क्रिएट हो गया बच्चों, एक मिनट, वहां पे क्या क्रिएट हो गया, यहाँ पे क्रिएट हो गया आपका वैकेंसी। क्या क्रिएट हो गया यहाँ पे, वैकेंसी, ठीक है, ठीक है। किसी को डाउट तो नहीं ना है ना, कुछ कुछ भी डाउट रहेगा तो प्लीज पूछ लेना comment बॉक्स में, ठीक है। देखो अब यहां से इस पोजीशन निकल गया है, ये वेकेंट हो गया है, यहाँ का कटायंस कहाँ चले आया, यहाँ पे चले आया, ठीक है। इसलिए यहाँ पे क्या क्रिएट हो गया है, वैकेंसी क्रिएट हो गया। क्या क्रिएट हो गया, वैकेंसी, ठीक है। चलो कंडीशन देखेंगे कि कब ये फॉर्मेशन होता है Frenkel defect, क्या क्या उसके कंडीशन है। तो पहला तो कंडीशन मैंने आपको यहीं पे बता दिया है कि कटायंस आपका छोटा होना चाहिए और अनायंस आपका क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद इस, आ, आ, इसमें Schottky में जो आपका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या था वो ज्यादा होना चाहिए, पर यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, ठीक है। यही सारे पॉइंट्स हैं, हम फटाफट देख लेते हैं। तो देख लो फटाफट, यहाँ पे क्या होता है कि Frenkel defects occur in the ionic compounds with having a large difference between size of cations and anions, ठीक है।
The ions of the ionic compounds must having a low coordination number. यहाँ पे अगर तुम्हें ऐसा Frenkel defects किसी में दिख रहा है तो इसका मतलब वो जो आयन्स है उसके अंदर जो कोऑर्डिनेशन नंबर है या फिर कोऑर्डिनेशन की जो पावर है वो क्या है, बहुत ही लो है, ठीक है। So they have a ionic compound must having a low coordination number और साइज ऑफ कटायंस और अनायंस में साइज में क्या होना चाहिए, बहुत ज्यादा डिफरेंस होना चाहिए। चलो लास्ट हम देखेंगे कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ Frenkel defects. क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस है, अगर ऐसा कुछ होता है तो क्या क्या प्रॉब्लम्स हमें देखने के लिए मिलते हैं। एक चीज तो याद रखो, मास इंक्रीज नहीं हो रहा है, क्यों? क्योंकि उसके रेगुलर साइड का, का पॉजिटिव चार्ज है और कहीं और पहुंच जा रहा है, ठीक है, कहीं एक्स्ट्रा मैं नहीं ले रहा हूं, ठीक है। चलो तो यही सारी चीजें कि वॉल्यूम भी आपका सेम है, मास भी आपका सेम रहने वाला है और डेंसिटी भी आपका क्या रहने वाला है, सेम रहने वाला है, और इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी भी क्या होनी है आपकी, मेंटेन ही होने वाली। कोई एक्स्ट्रा पॉजिटिव और नेगेटिव आयन आ रहा है क्या यहाँ पे? नहीं, देखो यहीं का पॉजिटिव आयन इसी क्रिस्टल्स के अंदर घूम रहा है, ठीक है, एक्स्ट्रा कुछ नहीं आ रहा है। चलो, number of ions are missing from the crystal density, density of the solids and, uh, chemical properties are remain same, ठीक है, डेंसिटी भी आपका सेम रहेगा और जो भी आपकी केमिकल प्रॉपर्टीज भी रहेगी वो भी क्या रहेगी, अनचेंज होगी। क्यों? क्यों अनचेंज होगी? एक्स्ट्रा पार्टिकल्स आ रहे हैं क्या कहीं से, तो मास चेंज होने वाला है क्या, वॉल्यूम चेंज होने वाला है क्या, डेंसिटी चेंज होने वाली है क्या? नहीं, सब कुछ वैसी हो रहने वाला है। Equal number of cations and anions are present, hence this is electrically neutral. यहाँ पे क्या है, आपका पॉजिटिव चार्ज निकल के कहीं चले गया क्या, उस क्रिस्टल्स के अंदर नेगेटिव चार्ज बढ़ गया क्या, ऐसा कुछ हुआ क्या? नहीं, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी क्या आपकी मेंटेन है। अब इसके एग्जाम्पल देख लो, और एग्जाम्पल बेटा मस्ट एग्जाम के लिए, ठीक है। एग्जाम्पल क्या क्या आपके देख लो इसको, जिंक सल्फाइड, AgCl, AgBr, AgI, ठीक है, ये सब इसके एग्जाम्पल है, ठीक है। ये सब बहुत ही अच्छे से कीजिए, काफी इंपॉर्टेंट है ये। फ्रैंकल और स्कॉटकी तो फिक्स आता ही आता है, कई बार आया एग्जाम में, ठीक है। चलो आई थिंक ये मैंने यहाँ तक इस चीज़ों को ख़त्म किया है, आपको बहुत ही अच्छे से समझा भी होगा। बच्चों बहुत सारा मेहनत लग रहा है ऐसे वीडियोस को बनाने के लिए, तो प्लीज़ इस वीडियो को भी ज़रूर शेयर करें, ठीक है। अगर आप शेयर करोगे तो मुझे बहुत सारा मोटिवेशन मिल, मिलता है आपके लिए ऐसे पीपीटी बना के लाऊं ताकि आपको नोट्स मिल जाए अच्छे अच्छे लिखने के लिए, और उस नोट्स को पढ़ के आप बहुत ही अच्छे पेपर में मार्क्स ला सको, ठीक है। सो थैंक यू इतना सपोर्ट देने के लिए। So thank you so much for this, okay. बहुत ही अच्छे से पढ़िए और अपनी लाइफ में बहुत ही मस्त रहिए, ठीक है। चलो।